नीट का पेपर हो चुका है, अब बारी है जरा पेपर एनालिसिस की। तो आज हम डिस्कस कर लेते हैं केमिस्ट्री पेपर। मतलब यहाँ पर हम समझेंगे कि केमिस्ट्री नेक्स्ट ईयर के नीट के लिए कैसे पढ़नी है। तो यहाँ देखिए, अगर ऑर्गेनिक के पेपर की बात करें तो यहाँ पे टोटल 14 क्वेश्चंस थे, यहाँ inorganic के 15 क्वेश्चंस थे और फिजिकल केमिस्ट्री के 16 क्वेश्चन। क्लास 11th को ऑर्गेनिक में देखा कि टोटल 4 क्वेश्चन है और ट्वेल्थ के 10 क्वेश्चन थे। वैसे ही inorganic की बात करते इलेवेंथ क्लास से 9 क्वेश्चन और ट्वेल्थ से 6 क्वेश्चन। फिजिकल केमिस्ट्री मैं आपको बता देना चाहती हूं कि इलेवेंथ का फिजिकल केमिस्ट्री और ट्वेल्थ का फिजिकल केमिस्ट्री एक दूसरे से पूरी तरह इंडिपेंडेंट है, पूरी तरह इंडिपेंडेंट है। दिक्कत होती है ऑर्गेनिक एंड inorganic में बच्चों को। तो आज मैं आपको बताना चाहती हूं कि ये दिक्कत का रीजन क्या है, क्यों बच्चे ऑर्गेनिक और inorganic से भागते हैं। रीजन ये है कि क्लास इलेवेंथ में जो हमारे दो चैप्टर है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर हम फर्स्ट चैप्टर की बात करें जनरल organic chemistry, इसमें आप inductive effect, mesomeric effect, aromaticity, hyper conjugation, acidic character, basic character सब पढ़ते हो। इसलिए ये फर्स्ट चैप्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और बच्चे इसी चैप्टर पर फोकस नहीं करते हैं। यही रीजन है कि उन्हें ऑर्गेनिक से डर लगता है। तो आपके पास जब inductive effect, mesomeric, aromaticity, hyper conjugation, acidic, basicity, carbocation, carbanion, ये सारे टॉपिक अगर आप कवर कर लोगे तब ही आपका ऑर्गेनिक अच्छा होगा। यहां पे मैं कंक्लूड करना चाहती हूं कि ऑर्गेनिक को समझना है तो सबसे पहले इलेवेंथ का सिलेबस बहुत अच्छे से पढ़ना होगा, उसे बहुत अच्छे से पढ़ना होगा, क्योंकि इलेवेंथ का मैकेनिज्म हम यूज करते हैं ट्वेल्थ में, इलेवेंथ का मैकेनिज्म हम यूज करते हैं ट्वेल्थ में। तो ट्वेल्थ की ऑर्गेनिक स्टार्ट नहीं की जा सकती तब तक जब तक आप इलेवेंथ के मैकेनिज्म वाले पार्ट को, इलेवेंथ के सिलेबस को कंप्लीट नहीं कर लोगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑर्गेनिक में इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की बात कर लेते हैं तो एलिमिनेशन रिएक्शन, जहां पर E one, E two, E one C B mechanism आता है। सब्स्टिट्यूशन की बात कर ले, S N one, S N two, S N I, ये मैकेनिज्म्स होते हैं। कंडेंसेशन, कैनिज़ारो, ग्रिग्नार्ड। अब मैं आपको बता दूं कि एलिमिनेशन रिएक्शन आपका इलेवेंथ में भी आएगा, ट्वेल्थ में भी आएगा। सब्स्टिट्यूशन आपका इलेवेंथ में भी आएगा, ट्वेल्थ में भी आएगा। ठीक उसी तरह से ग्रिग्नार्ड रिएजेंट इलेवेंथ में भी है एंड ट्वेल्थ में भी है। मार्कोनिकॉफ, एंटी मार्कोनिकॉफ, हाइड्रोबोरेशन आप बात कर लीजिए, या ऑक्सीमर्क्यूरेशन, डीमर्क्यूरेशन, अलाइलिक सब्स्टिट्यूशन, ये सारे सिलेबस, ये सारा जो मैं यहाँ पे, मैंने यहाँ पे लिखा है स्क्रीन पर, ये सब कुछ आपके 11th एंड 12th में कॉमन है। मतलब ये चीजें आपको 11th में भी पढ़नी है और 12th में भी पढ़नी है और बहुत अच्छे से पढ़नी है, क्योंकि अगर इसको बहुत अच्छे से नहीं पढ़ा तो ऑर्गेनिक का बेस यानी कमजोर हो जाएगा। आगे देखते हैं, यहाँ पर हमने ये चीजों को डिस्कस कर लिया कि यहाँ पर कौन-कौन से टॉपिक आते हैं और ये सारा सिलेबस कॉमन टॉपिक है क्लास 11th एंड 12th का। ये क्लास 11th एंड 12th का कॉमन टॉपिक है। 12th के सिलेबस की बात कर ले तो यहाँ पर electrophilic substitution reaction, nucleophilic aromatic substitution, intermediates, carbocation, aromaticity, ये सब भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इतना पढ़कर आप ऑर्गेनिक में बहुत अच्छा रिजल्ट ला सकते हो। बहुत जरूरी है कि इन सारे टॉपिक को आप वन बाय वन इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस करिए, बहुत अच्छे से इन सभी टॉपिक को पढ़िए, बहुत जरूरी है। बात करते हैं इनऑर्गेनिक के इंपॉर्टेंट टॉपिक की। यहाँ पे hybridization, S block, P block, D block, F block, कोई भी ब्लॉक ले लीजिए, हाइब्रिडाइजेशन आपको आना ही चाहिए, शेप्स निकालने आना चाहिए, कितना लोन पेयर है, कितना सिग्मा बॉन्ड है, कितना पाई बॉन्ड है, वो सारी चीजें कवर करता है हमारा हाइब्रिडाइजेशन और shape. Back bonding, Drago's rule, group 15 to लेके ग्रुप 17 तक बैक बॉन्डिंग और ड्रैगोज रूल के ही क्वेश्चंस आते हैं। Valence bond theory, CFT, coordination complex, acidic nature, basic nature, S block हो, पी ब्लॉक हो, डी ब्लॉक हो, एफ ब्लॉक हो। तो एसिडिक नेचर और बेसिक नेचर आप तभी समझ सकते हो जब आपने इसे अच्छे से पढ़ा होगा। बात करते हैं periodic properties, periodic table, electronic configuration. Inorganic की बात करें और अगर ये तीन टॉपिक, अगर आपको पीरियोडिक प्रॉपर्टीज नहीं आती, अगर आपको पीरियोडिक टेबल नहीं समझ में आता, आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकालने नहीं आता, तो ये सारी चीजें जो मैंने ऊपर में लिखी हैं ये आप नहीं समझ सकते हो। तो सबसे फर्स्ट में आपको ध्यान रखना है कि आप पीरियोडिक प्रॉपर्टीज के हर क्वेश्चन को सॉल्व करें, पीरियोडिक टेबल को अच्छे से स्टडी करें कि कौन सा एलिमेंट कहां पर है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसा है, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। बहुत लोग बोलते हैं कि सक्सेस हमेशा हार्डवर्क के इक्वल होता है, लेकिन क्या अगर मैंने आपको ये क्वेश्चन दिया तो आप इसका क्या आंसर करोगे? यहां पे देखिए बच्चों, मैंने जो पहला रिएक्शन आप देख रहे हो ये आपका रिएक्टेंट है और यहां पर ये आपका प्रोडक्ट है।
हम जानते हैं कि अगर पहला जो रिएक्शन यहाँ पर इक्विलिब्रियम रिएक्शन है और दूसरा फॉरवर्ड रिएक्शन बता रहा है, तो मैं आपको बता दूं कि हार्डवर्क एक बार करने से नहीं आता, आपको रेगुलर मेहनत करनी है। आप रोज डेली बेसिस पर जब आप मेहनत करोगे तो आप डेली आपको एक सक्सेस मिलेगा और फाइनली आप अपने लक्ष्य या एम तक पहुंच पाओगे। बहुत जरूरी है कि डेली हार्डवर्क करेंगे तब डेली सक्सेस मिलेगा। ऐसा नहीं है कि एक बार हार्डवर्क कर लिया तो हमेशा के लिए आप एक सफल इंसान बन पाओगे। तो सफलता तभी आएगी जब आप रेगुलर मेहनत करोगे, रेगुलर हार्डवर्क करोगे। तो यही बातें बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको अपने तैयारी के समय ध्यान में रखनी है, कैसे पढ़ना है, कैसे आप केमिस्ट्री को अच्छे से समझ सकते हो। मैंने सारे टॉपिक आपके लिए लिख दिए हैं, आप इसे हमारे डिस्क्रिप्शन फाइल से डाउनलोड भी कर सकते हो और समझ सकते हो कि कौन-कौन से टॉपिक हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Thank you so much.